दिखा। नोटिस दे रहे हो या भीख मांग रहे हो? माफ कीजिएगा दोस्तों ऐसी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन ये लाइनें SEBI के एक ऑर्डर में लिखी हैं जो किसी इंसान ने SEBI को मेल करके एक रिप्लाई के तौर पे लिख के दी है रिटर्न में। हालांकि ऐसा लिखने के लिए इनके ऊपर पेनल्टी भी लगाई गई है जो कि इनको 45 दिन के अंदर चुकानी है। लेकिन ये केस क्या है, क्यों ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया, मतलब इसका कोई रीज़न नहीं हो सकता, लेकिन सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स क्या है और SEBI को ऐसा क्यों लगा कि इनके ऊपर ये पेनल्टी लगाई जानी चाहिए, इस वीडियो में जानने की कोशिश करते हैं। Let's get started. अभी सारी बातें बोली हैं rajat mishra नाम के इंसान ने जो कि एक केस के साथ जुड़े हैं। ये केस है HAL Hindustan Aeronautics Limited का, जो कि 8 जून 2023 को एनएसई और बीएसई को इंटीमेट करता है कि 27 जून को उनकी एक बोर्ड मीटिंग होने वाली है जिसमें stock split के बारे में कुछ चर्चा होगी। अब 8 जून को जब मार्केट बंद होती है तो HAL का stock price करीब तीन हज़ार पाँच सौ सत्ताईस रुपये चालीस पैसे पे बंद होता है। 9 तारीख को जब मार्केट खुलती है तो HAL का stock price छत्तीस सौ नौ रुपये पे ओपन होता है और सैंतीस सौ बत्तीस रुपये नब्बे पैसे पे क्लोज होता है। मतलब stock price में मूवमेंट आती दिखती है। अब जनरली दोस्तों ऐसी इनसाइडर बातें, मतलब ऐसी बातें जिसके बारे में कंपनी के management को या बड़े बड़े शेयर होल्डर्स को या कंपनी के बोर्ड को ही पता होता है, उस इंफॉर्मेशन को UPSI unpublished price sensitive information कहते हैं। अब इस UPSI को समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि आपकी एक कंपनी है जो कि स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड है। अब उस कंपनी के अंदर क्या हो रहा है, ग्रोथ के प्लान्स क्या हैं, आप क्या-क्या करने वाले हो जिसके बेस पे उस स्टॉक का प्राइस ऊपर या नीचे हो सकता है, वो इंफॉर्मेशन ज्यादातर केसेस में आपके पास तो होगी ही। अब इस खबर का इस्तेमाल करके आप जो कि कंपनी के मालिक हैं कभी भी स्टॉक को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, उसके बेस पे मार्केट में स्टॉक का प्राइस ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, आप उससे प्रॉफिट कमा सकते हैं। अभी टेक्निकली गलत होगा, अनएथिकल भी होगा, क्योंकि वो इंफॉर्मेशन सिर्फ आपके पास थी, किसी और इन्वेस्टर के पास नहीं थी। अब इस गलत बात को एक्चुअल में होने से रोकने के लिए SEBI ने UPSI unpublished price sensitive information का एक प्रावधान लगा रखा है, जिसके बेस पे अगर आपके पास वो इंफॉर्मेशन है तो उस इंफॉर्मेशन के कुछ महीने पहले और कुछ महीने बाद आप अपने ही कंपनी के स्टॉक प्राइस में कभी भी invest या trade नहीं कर सकते। अब HAL के केस में भी कुछ ऐसा ही था, तो UPSI के इस ड्यूरेशन को 1 मार्च 2023 से 10 अगस्त 2023 तक रखा गया, जिसके बेस में देखा जाना था कि HAL के स्टॉक को इस ड्यूरेशन के दौरान खरीद बेच रहा है, जिसके कारण उसको मुनाफा हुआ हो। अब इस HAL के मुद्दे में किसी rajat mishra का नाम सामने आता है, उनको सस्पेक्ट बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 6 जून 2023 को उन्होंने बहत्तर सौ पचास शेयर खरीदे दो करोड़ छियालीस लाख निन्यानवे हजार छह सौ इक्कीस रुपए पैंतालीस पैसे में। फिर अगले ही दिन rajat mishra ने उस स्टॉक के 100 शेयर बेच दिए करीब तीन लाख उनचास हजार दो सौ तीस रुपए में, और उसके दो दिन बाद करीब 9 जून 2023 को बाकी के इकहत्तर सौ पचास शेयर भी बेच दिए, टोटल वैल्यू दो करोड़ बहत्तर लाख इक्यासी हजार दो सौ चौरासी रुपए। मतलब HAL की स्क्रिप्ट में तीन दिनों के अंदर rajat mishra ने करीब अट्ठाईस लाख नब्बे हजार रुपए कमाए। अब SEBI इस केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, उसकी नजर में rajat mishra आ गए। rajat mishra को नोटिस भेजा गया, पहले मेल लिखी गई। ये मेल 25 जनवरी 2024 को लिखी गई, ये अभी रिसेंटली कुछ महीने पहले। उस मेल के ऊपर rajat mishra ये जवाब देते हैं कि मैं एक यूट्यूब वीडियो देख रहा हूं, आप मुझे जवाब दीजिए। इस बात का कोई मतलब था नहीं। SEBI ने अपने ही मेल का एक रिमाइंडर 1 मार्च 2024 को भेजा, फिर एक समन भेजा 7 मार्च को, 13 मार्च को भी। इस पे 14 मार्च 2024 को rajat mishra एक और मेल का रिप्लाई करते हैं। इस बार यूट्यूब का एक लिंक डाल के भेज देते हैं जिसका इस केस से कोई लेना देना नहीं। फिर SEBI ने एक बार और कहा कि एक काम कीजिए, आप लखनऊ के हमारे इन्वेस्टर कॉमन इन्वेस्टर सेंटर में आ जाइए, वहां पे आपके साथ हम एक वीडियो कॉल कर लेते हैं। तो 22 मार्च की इस ईमेल का जवाब 23 मार्च को rajat mishra ने ये लिख के दिया, मतलब ऐसा हमारा इंटरप्रिटेशन है कि एक बाप की औलाद हो तो अरेस्ट करो। मतलब SEBI के बार बार बुलाने पे rajat mishra आने की बजाय ऊपर से गलत भाषा का इस्तेमाल कर रहे थे। फिर 8 मई को शो कॉज नोटिस भेजा गया, इस पर थोड़ा और सीरियस कि आपके ऊपर इन्वेस्टिगेशन क्यों ना की जाए, अब इसका जवाब दीजिए। पहले तो हम आपको सिर्फ बुला रहे थे, अभी हम आपको नोटिस भेज रहे हैं। मतलब मुझे लगता नहीं है कि SEBI के हिस्ट्री में भी ऐसा कभी भी कुछ हुआ हो जहां पे एक एक्यूज्ड ने, जिसके ऊपर कुछ इन्वेस्टिगेशन चल रही है, इनसाइडर ट्रेडिंग का केस चल रहा है, अट्ठाईस लाख नब्बे हजार के इल गोटन गेन्स का एक्विजिशन है, वो उल्टा SEBI को ईमेल करके धमकियां दे रहा है। व्हाट्स द पॉइंट? देखिए दोस्तों, ये समझना होगा कि अगर SEBI कोई आपको नोटिस भेजता है, कोई ईमेल देता है, तो हर जगह पे सेक्शन लग रखे हैं, हर जगह पे एक्ट में प्रोविजन लग रखे हैं, जैसे कि इलेवन सी टू जिसमें लिखा गया है कि, कि जिसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन चल रही है उस इंसान का फर्ज बनता है, ड्यूटी बनती है कि इन्वेस्टिगेशन के समय पहुंचे प्रूफ्स के साथ, डॉक्यूमेंट्स के साथ। नहीं पहुंचता है तो सेक्शन पंद्रह ए लग जाता है, failure of person to furnish himself and the documents. Eleven C three कहता है कि investigating authority, IA, adjudicating officer, SEBI की तरफ से रखे गए किसी भी इंसान की अथॉरिटी बनती है कि वो किसी भी इंसान से आगे से प्रूफ मांग सकता है किसी भी केस को लेकर। देन पंद्रह एच बी बनता है। इस एक्ट में बहुत से प्रोविजंस हैं। इन सारे प्रोविजंस में से किसी भी प्रोविजन में अगर आपने कंप्लाई करने में, एग्री करने में, उनकी बात मानने में फेलियर करते हैं तो आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जा सकती है एक लाख रुपए से लेकर एक करोड़ रुपए तक। इस केस में SEBI ने अपने फाइनल ऑर्डर में कहा कि इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, ये अपना पक्ष रख सकते थे, अपनी बात रख सकते थे कि इनके ऑर्डर हिस्ट्री में इस तरह के ट्रेड्स क्यों हैं, क्या इनके पास कोई UPSI, unpublished price sensitive information थी, या इन्होंने खुद से ट्रेड किया। इन्होंने बात करना ही ज़रूरी नहीं समझा, ये आए ही नहीं, इन्होंने कंप्लाई नहीं किया।
इस केस को हम अलग रखते हैं। इसके साथ ये भी देखना ज़रूरी है कि इन्होंने हमारी बात नहीं मानी है। इसके अलावा इन्होंने SEBI के नोटिस के खिलाफ एक कॉलस एटीट्यूड, एक कंप्लीट डिसरिगार्ड रेगुलेटर के लिए SEBI के लिए रखा है। इसके लिए हम इनके ऊपर 15 एच बी और 15 ए के तहत 10-10 लाख रुपए, मतलब टोटल 20 लाख रुपए की पेनल्टी लगाते हैं। और ये पेनल्टी का भुगतान करने के लिए इनके पास 45 दिन का समय है। ये ऑर्डर 7 जून 2024 को आया, थोड़ा जल्दी आया, इसमें बहुत जल्दी फैसला ले लिया गया, which should be the case in every case. But अच्छा लगा, अच्छा लगा कि SEBI could take a stand this time. और हम सबको ये समझने की ज़रूरत है कि अगर गलती से भी गलती हो जाती है तो उस केस में भी आप जब रिप्लाई करें, आप जब अपने पक्ष रखें तो प्रोफेशनल तरीके से बात करें, एटलीस्ट अब्यूजिव वर्ड्स का इस्तेमाल ना करें। ये देखें कि हम किससे बात कर रहे हैं। हम ऐसी ऐसी भाषा, अभद्र भाषा का इस्तेमाल अगर गली मोहल्ले में भी करेंगे तो वहाँ पे भी लॉ एंड ऑर्डर, वहाँ पे भी थोड़ा अटपटा काम हो जाएगा, झगड़े शुरू हो जाएंगे। मैं तो हैरान हूँ कि इस केस में SEBI ने इस इंसान को, rajat mishra को अरेस्ट क्यों नहीं करवाया। मैं भी अभी तक कोई ऐसा प्रोविजन नहीं है जहाँ पे अरेस्ट की बात की हो। हालांकि इस केस में पेनल्टी लगाना एक अच्छी बात है, बट साथ में सिंस इन्होंने लाइन क्रॉस की है, कुछ ऐसी पनिशमेंट भी देनी चाहिए थी जो इनको याद रहती है। For instance, suspending him from stock market for a period of time. Anyway, this is one of the very rare cases and I hope this remains rare for the next few years, decades में भी। लेकिन अगर आप ऐसे किसी केस में फंसे हैं जहां पे आपको कोई हेल्प चाहिए, कोई असिस्टेंस चाहिए, तो जैसे आपको बताया गया था इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी, पिंड कमेंट में भी लिंक रहेगा, भरिए उसको फॉर्म को and our team will get in touch with you. अभी के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में जल्दी मिलेंगे। As usual, take care, bye bye.